नमस्कार दोस्तों, आज की हम इस वीडियो में सामान्य विज्ञान से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो कि हर परीक्षा में बार बार यही प्रश्न पूछे जाते हैं और साथ ही साथ हम कुछ प्रश्नों की व्याख्या भी देखेंगे। तो हम सिर्फ रटेंगे नहीं, इन सारे तथ्यों को समझेंगे भी कि आखिर इनका मतलब क्या है, ताकि इससे संबंधित कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाए तो उसको आप सही आंसर कर पाएँ। तो शुरुआत करते हैं वीडियो की, और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, अभी सामान्य विज्ञान के, रसायन विज्ञान के, जीव विज्ञान से संबंधित अभी बहुत से प्रश्नों को मुझे बताना है और अभी भौतिक विज्ञान के भी कुछ प्रश्न बचे हैं, तो आगे आने वाली वीडियो में हम उसको भी कवर करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, दूर की वस्तुओं जैसे सूर्य का ताप किस तापमापी के द्वारा मापा जाता है? इसका आंसर होगा पूर्ण विकिरण तापमापी द्वारा। सेकंड है, पूर्ण विकिरण तापमापी यानी कि टोटल रेडिएशन पायरोमीटर इसको कहा जाता है, किस सिद्धांत पर आधारित है? ये आधारित है स्टीफन के नियम पर। अब हम जानेंगे स्टीफन का नियम क्या है। स्टीफन का नियम ये कहता है कि अगर कोई ब्लैक बॉडी या कृष्णिका जिसको हिंदी में कहते हैं, उसके जो पृष्ठ क्षेत्रफल होता है, उसका सरफेस होता है, उससे उत्सर्जित जो विकिरण होती है उसके ताप के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होती है, यानी कि टेम्परेचर की पावर 4 के अनुक्रमानुपाती होती है। यही स्टीफन का नियम है। थर्ड है, ताप युग्म तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? सीबेक के प्रभाव पर। ताप युग्म तापमापी, इस नाम से ही, इस क्वेश्चन में ही सीबेक के प्रभाव का आंसर है। सीबेक के प्रभाव का मतलब क्या होता है, इसका मीनिंग क्या है? इसका मतलब है कि जब दो विभिन्न पदार्थ की तारों को जब उनके दोनों सिरे क्रमशः मिलाकर रखा जाता है तो जो जंक्शन होता है, जंक्शन से जो ऊष्मीय धारा प्रवाहित होती है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है, वह उनके ऊष्मा के तापांतर के बराबर होती है। यानी कि ऊष्मा का जो तापांतर होता है उसकी वजह से एक धारा प्रवाहित होती है, उसको हम सीधी सीधी भाषा में सीबेक का प्रभाव कहते हैं। फोर्थ है, किसी वस्तु को अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए उसे किस कोण से फेंकना चाहिए? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर हमें उसको फेंकना चाहिए। उससे कोण से अगर फेंकेंगे तो वो सबसे मैक्सिमम दूरी पर जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षण की वजह से नीचे गिरती हैं? देखिए, वो ब्रह्मगुप्त थे भारत के। हालांकि न्यूटन के बारे में कहा जाता है कि वो एक पेड़ के नीचे बैठे थे और एक सेब गिरा था तो उन्होंने गुरुत्वाकर्षण की खोज की थी, लेकिन उन्होंने, ब्रह्मगुप्त ने उनसे पहले ही बता दिया था कि गुरुत्वाकर्षण जैसी कोई चीज़ होती है।
सिक्स्थ है, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण तैरती रहती है? पृष्ठ तनाव के कारण। पृष्ठ तनाव क्या होता है? पृष्ठ तनाव होता है जब द्रव्य अपने सतह का क्षेत्रफल कम से कम करने की कोशिश करता है, उसको पृष्ठ तनाव करते हैं। यह लिक्विड्स में ही होता है, जिसके कारण वह अपने सतह का क्षेत्रफल कम से कम करने की कोशिश करता है। जैसे पारे की बूंद, जो पारा होता है वो गोलाकार होता है, पानी की बूंद गोलाकार होने का कोशिश करती है, इसी वजह से ये गोलाकार होती है, तो ये पृष्ठ तनाव होता है। सेवंथ है, एक हॉर्स पावर में कितने वॉट होते हैं? 746 वॉट होते हैं। आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? आर्किमिडीज का जो नियम है वो प्लवन के नियम से संबंधित है। प्लवन का नियम क्या होता है? देखिए आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी या अथवा आंशिक रूप से जब डुबोई जाती है तो उसके भार में कमी आती है। वो भार में कितनी कमी होती है? वह वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव्य के बराबर होती है। ये आर्किमिडीज का सिद्धांत है। प्लवन के क्या नियम है? प्लवन के कुछ नियम हैं, जैसे कि वस्तु का भार है अगर और वो अपने भार के बराबर द्रव्य हटाता है तो वस्तु का जो भार होता है वो नीचे की तरफ एक बल लगाता है और नीचे का जल ऊपर की तरफ एक बल लगाता है। तो जब वस्तु के द्वारा लगाया गया बल ज़्यादा होता है पानी द्वारा लगाए गए बल के, तो वस्तु डूब जाती है। और जब वस्तु द्वारा लगाया गया बल पानी द्वारा लगाए गए बल के बराबर होता है तो वस्तु तैरने लग जाती है, यानी कि आंशिक डूबी रहती है, सतह पर रहती है। और अगर वस्तु पर लगाया गया बल कम होता है पानी द्वारा लगाए गए बल के, तो वस्तु ऊपर की सतह के ऊपर उठ जाती है। ये प्लवन के नियम है कुछ। नाइन्थ है, पानी में लोहे की सुई जब डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, ये किस सिद्धांत पर आधारित है? आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है, ये मैंने आपको बता दिया है। टेंथ है, कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जो जल की सतह पर क्यों नाचते हैं? इसका आंसर है पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट देखते हैं, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? ये मैंने बता दिया है, पृष्ठ तनाव के कारण। वो अपने सरफेस का एरिया कम से कम करने की कोशिश करते हैं, वही पृष्ठ तनाव कहलाता है और इसी कारण से उनकी बूंद का आकार गोलाकार होता है। 12वां है, दूध को मथने पर उसमें से क्रीम किस कारण से अलग होती है? यह है अपकेंद्री बल। देखिए दो तरह के बल होते हैं, जब कोई वस्तु घूमती है गोलाकार उसमें तो एक सेंटर की तरफ यानी केंद्र की तरफ बल लगता है और केंद्र से एक बाहर बल लगता है। तो जो अपकेंद्री बल होता है वो केंद्र से बाहर लगता है और जो अभिकेंद्रीय बल होता है वो केंद्र की तरफ लगता है। तो अपकेंद्रीय बल की वजह से ही उसमें से क्रीम अलग होती है।
13वां है, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? देखिए ये तृतीय नियम होता है जो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहलाता है। देखिए इसके तीन नियम हैं न्यूटन के। एक जड़त्व का नियम। जड़त्व के नियम के हिसाब से अगर कोई वस्तु चल रही है, चलती रहेगी जब तक कोई उस पर बाह्य बल नहीं लगाया जाएगा, और अगर कोई वस्तु स्थिर है तो वो स्थिर ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल लगाकर उसे गतिमान नहीं किया जाएगा। तो ये फर्स्ट जो नियम है उसके जो उदाहरण है कुछ जैसे पेड़ हिलाने पर फलों का टूट जाना, ये प्रथम नियम पर आधारित है। गाड़ी जब चलती रहती है अचानक से रुकती है तो आदमी पीछे की तरफ झुक जाता है, तो ये प्रथम नियम पर आधारित है। द्वितीय नियम होता है संवेग संरक्षण का नियम, यानी कि किसी वस्तु में संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती होती है। ये द्वितीय नियम है संवेग का नियम। इसके उदाहरण हो जैसे कि गेंद अगर पकड़ने पर कोई जब क्रिकेटर होता है, जब कोई बॉलर हो, गेंद आती है उसके हाथ में तो थोड़ा सा हाथ को पीछे कर लेता है ताकि उसको चोट कम लगे, ये इसका उदाहरण है। तृतीय नियम क्या होता है? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। कोई वस्तु अगर किसी पर बल लगाती है तो वही वस्तु उस पर उतनी ही मात्रा में बल लगाती है। इसके उदाहरण है जैसे गोली छूटती है तो वो पीछे की तरफ एक धक्का देती है, या जब कुएं से आप पानी खींच रहे होते हैं रस्सी टूट जाती है तो आप पीछे की तरफ गिर पड़ते हैं। तो ये इसके कुछ उदाहरण थे। तो रॉकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? यही संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। 15वां है, समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर उठता है? यह है 1/10। 1/10। अगर समुद्र में कोई आइसबर्ग है तो उसका 1/10 भाग ही सिर्फ ऊपर रहता है और 9/10 भाग सतह के नीचे रहता है। 16 है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? आप सभी को मालूम होगा ये दूरी का मात्रक होता है। नेक्स्ट देखते हैं, ल्यूमेन किसका मात्रक होता है? ये ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है। 18वां है, स्वचालित वाहनों में द्रव चालित ब्रेक का इस्तेमाल होता है, वह किस नियम पर आधारित है? वह है पास्कल के नियम पर आधारित है। पास्कल का नियम क्या है? पास्कल के नियम के हिसाब से अगर किसी द्रव की सतह पर दाब या दबाव डाला जाता है तो वह दबाव इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है पूरे वाटर बॉडी में, तो इसी को पास्कल का नियम कहते हैं। 19वां है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक जो होता है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक बराबर हो जाएगा? वो होता है -40 डिग्री सेंटीग्रेड। 20th है, सेल्सियस पैमाने पर 0 डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल के कितने डिग्री के बराबर होगा? जब 0 डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल होगा तो सेल्सियस पैमाने पर कितना होगा तापमान? 32 डिग्री।
21वां है, पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? यह होता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर। इसको समझते हैं। देखिए, पानी का घनत्व 0 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ता है गर्म करने पर, और उसके बाद घनत्व बढ़ता जाता है। ठीक है, तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है। 22वां है, द्रव तथा गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि द्वारा होता है? ये होता है संवहन द्वारा। देखिए, ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन द्वारा भी हो सकता है और एक रेडिएशन यानी विकिरण के द्वारा भी हो सकता है। संवहन में क्या होता है कि माध्यम की आवश्यकता होती है तो उसमें संवहन, और रेडिएशन विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, यह शून्य यानी कि स्पेस में भी ट्रेवल करता है। जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं, प्रकाश तरंगे होती हैं, ये सब स्पेस में ट्रेवल करती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर किस प्रकार के संचार से माध्यम करती है? विकिरण यानी रेडिएशन से, जिसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ऊष्मा के स्थानांतरण में किस विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती? विकिरण। शुद्ध पदार्थ में अगर कोई अन्य पदार्थ मिला देते हैं तो उसके गलनांक पर क्या, यानी फ्रीजिंग पॉइंट जिसको कहते हैं, उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? फ्रीजिंग पॉइंट घट जाता है। चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? एवरेस्ट पर, यानी कि ऊंचाई जैसे ही बढ़ जाएगी तो टाइम बढ़ जाएगा उसको पकाने में। 27वां है, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? ऊर्जा संरक्षण। 28 है, किस में विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वोच्च होता है? जल। पानी का विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वोच्च होता है। और ये विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है? देखिए, विशिष्ट ऊष्मा जैसे दो अलग अलग पदार्थ हैं, उनको सेम टेम्परेचर पर गर्म करने के लिए कितने तापमान की या कितने मात्रा में ऊष्मा की जरूरत होती है वो अलग अलग होती है। इसी को स्पेसिफिक जो हीट कहते हैं, स्पेसिफिक हीट कहते हैं या विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी या ऊष्मा विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। ये जल का में सर्वोच्चतम होता है। नेक्स्ट देखते हैं, सेल्सियस में माप का कौन सा तापक्रम 300 केल्विन के बराबर होता है? यानी कि जब 300 केल्विन होगा तो सेल्सियस में कितने तापमान होगा? 27 डिग्री सेंटीग्रेड। 30वां है, मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? बहुत आसान है, वाष्पीकरण के कारण। 31 है, शीत ऋतु के दिनों में हम मौसम किस प्रकार का होने पर ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? जब साफ मौसम होता है तब। 32 है, किसी वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा किस बात पर निर्भर करती है? पिंड के द्रव्य पर। ठीक है।
33 है, मनुष्य को ध्वनि कंपन की अनुभूति किस आवृत्ति सीमा में होती है? ये होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज या 20 किलो हर्ट्ज। इसी में एक आता है पराश्रव्य तरंगे, जो 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा आवृत्ति की जो ध्वनि तरंगे होती हैं उन्हें पराश्रव्य या अल्ट्रासोनिक तरंगे कहते हैं, जिसका अल्ट्रासाउंड में यूज होता है। और 20 हर्ट्ज से कम ध्वनि तरंगों को इंफ्रासोनिक तरंगे कहते हैं, जिसे अवश्रव्य तरंगे भी कहते हैं। और 20 से 20,000 हर्ट्ज के बीच को श्रव्य तरंगे कहते हैं, यानी कि सोनिक वेव। पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? गाल्टन ने। 35 है, विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? पराश्रव्य तरंगों का। 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा की जो आवृत्ति की तरंगे होती हैं, ध्वनि तरंगे, उनको पराश्रव्य तरंगे कहते हैं और उन्हीं का उपयोग जो विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किया जाता है। 36 है, ब्लैक बॉडी किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकते हैं? केवल उच्च तरंग दैर्ध्य, बहुत इंपॉर्टेंट है। 37 है, ध्वनि के किस लक्षण के कारण कोई ध्वनि मोटी या पतली होती है? तारत्व यानी पिच। 38 है, ध्वनि का तारत्व या पिच किस बात पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सारे क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। 39 है, ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? 1/10 सेकंड तक। 40 है, कौन सी प्रक्रिया प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित होती है? दोनों में घटित नहीं होती है ध्रुवण। ध्रुवण प्रकाश और ध्वनि किसी में भी घटित नहीं होती है, ध्रुवण। नेक्स्ट देखते हैं, ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती है? यानी कि जो वाइब्रेशन, जो वापस ध्वनि हमको सुनाई पड़ती है वो किसके कारण होती है? वो परावर्तन के कारण। किसी सॉलिड वस्तु से टकराकर कोई जब आवाज़ वापस आती है उसे परावर्तन कहते हैं। वही है, एक व्यक्ति को अपनी प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल से कितनी दूर खड़ा रहना चाहिए? यह है 56 फीट। 43वां क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप जिससे हार्ट बीट सुनते हैं डॉक्टर्स, वो किस सिद्धांत पर आधारित है? वो है परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित है। स्टेथोस्कोप का यूज होता है हार्ट बीट सुनने में, जो फेफड़ों के अंदर एयर जो हवा आती है उसकी भी साउंड उससे हम सुन सकते हैं। 44 है, पास आती रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? ये होता है डॉपलर प्रभाव के कारण। डॉपलर प्रभाव क्या होता है? डॉपलर प्रभाव को हम समझें, ये होता है डॉपलर प्रभाव के कारण। पहले तो डॉपलर प्रभाव होता है कि जब किसी ध्वनि का स्रोत और श्रोता, जो सुनने वाला है और जहां से आवाज़ आ रही है, के बीच अगर कोई अपेक्षित कोई गति होती है, कोई एक दूसरे के पास आता है या दूर जाता है, तो जो श्रोता को ध्वनि सुनाई पड़ती है उसकी आवृत्ति जो मेन आवृत्ति होती है उससे कम या ज़्यादा होती है। यानी कि अगर वो पास आएगा तो बढ़ जाएगी आवृत्ति, दूर जाएगा तो घट जाएगी।
45 है, किस प्रकार की तरंग का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अवरक्त तरंग। अवरक्त तरंग क्या होती हैं? ये होती हैं इंफ्रारेड रेडिएशन। देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो होती है उसके कई टाइप होते हैं, उनकी वेवलेंथ के आधार पर हम उनको कई प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं, जैसे radio wave, microwave, infrared ray, visible rays, ultra violet rays, X rays and gamma rays. तो जिसमें जो ये इंफ्रारेड रेज होती हैं ये इनका रात्रि उपकरण में प्रयोग किया जाता है अवरक्त तरंगों का। 46 कौन सी तरंगे शून्य में यानी कि स्पेस में संचरण नहीं कर सकती हैं? ध्वनि तरंगे हैं। 48 है, वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा ऋजुरेखन के लिए प्रयुक्त होता है वो क्या है? वो उस उपकरण को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं सोनार। बहुत ही इंपॉर्टेंट सोनार है। सोनार का मतलब कहते हैं साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, इसका फुल फॉर्म है। देखिए इसमें क्या होता है कि जल के अंदर जब कोई नाव पनडुब्बी संचाल जब चलती है तो उसके जल के अंदर या सतह पर वस्तुओं का पता लगाने में इसका किया जाता है, जिससे वो सही से चल पाएँ। ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य होती हैं, जो प्रकाश तरंगे होती हैं अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। 49 है, लगभग 20 सेंटीग्रेड तापक्रम पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम रहेगी? लोहे में यानी सॉलिड में। 50 है, सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? अवरक्त किरण। अवरक्त किरण जो सोलर कुकर का है वो वही पार्ट गर्म कर देता है। देखिए अवरक्त किरण की जो वेवलेंथ होती है 10⁻³ मीटर से 7800 एंगस्ट्रॉम तक होती है। ये कहाँ कहाँ से निकलती है? गर्म पदार्थों से या अणुओं से इनकी उत्पत्ति होती है। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं, जलवाष्प होती है, अमोनिया, मीथेन, इनके अणुओं द्वारा ये अवशोषित की जाती है। तो ये हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन थे। आगे अभी भौतिक विज्ञान के और भी प्रश्न बाकी हैं, फिर हम रासायनिक विज्ञान के प्रश्नों को करेंगे, फिर जीव विज्ञान के सारे प्रश्नों को करेंगे। मैं गारंटी देता हूं कि सामान्य विज्ञान से संबंधित कोई भी प्रश्न आपका किसी भी एग्जाम का, किसी भी स्तर का एग्जाम हो, नहीं छूटेगा। तो thanks for watching my video. अगर आपने वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि अभी जो वीडियो में नेक्स्ट आने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो आपको तुरंत मिले।